को नमस्कार। आज हम चर्चा करेंगे हिंदू सामाजिक संगठन में जो महत्वपूर्ण संस्था पाई जाती है विवाह के बारे में। विवाह रूपी संस्था किसी न किसी रूप में विश्व के सभी समाजों में पाई जाती है। विवाह ही परिवार एवं नातेदारी का आधार है। हिंदुओं में विवाह संस्था का सामाजिक संरचना में एक विशिष्ट स्थान है तथा यह विश्व के अन्य समाजों में पाए जाने वाले विवाहों से भिन्नता लिए हुए है। हिंदुओं में विवाह को एक धार्मिक संस्कार के रूप में स्वीकार किया गया है। विवाह के द्वारा एक व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है, जो अन्य सभी आश्रमों का मूल है। प्रत्येक व्यक्ति के लिए विवाह एक अनिवार्य कर्तव्य माना गया है। हिंदुओं में चार पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की व्यवस्था की गई है, जिनकी पूर्ति के लिए गृहस्थ आश्रम अनिवार्य है। इसी प्रकार से प्रत्येक व्यक्ति पर तीन ऋण, पितृ ऋण, देव ऋण और ऋषि ऋण, इनको चुकाने का भार माना गया है। पितृ ऋण से मुक्ति पाने के लिए विवाह करके संतानोत्पत्ति करना आवश्यक है। मनु विवाह को यौन संबंधों के उचित नियंत्रण एवं इस लोक व परलोक के सुख के लिए आवश्यक मानते हैं। शास्त्रों में लिखा है, पति पत्नी एवं बच्चों से युक्त मानव ही पूर्ण मानव है। वेदों में अविवाहित व्यक्ति को अपवित्र माना गया है। धार्मिक दृष्टि से वह अपूर्ण है और संस्कारों में भाग लेने योग्य नहीं है। अतः जब तक पुरुष पत्नी प्राप्त नहीं करता, संतान उत्पन्न नहीं करता, तब तक वह पूर्ण नहीं होता। विवाह करके संतान के माध्यम से ही व्यक्ति अपने को अमर बनाता है। इस प्रकार हमारे जो धर्म ग्रंथ हैं, प्राचीन जो शास्त्र हैं, वो ये स्पष्ट करते हैं कि विवाह संस्था समाज के लिए कितनी अनिवार्य है। विवाह का अर्थ जो है, इसका शाब्दिक अर्थ है उदय है और इसका तात्पर्य होता है वधू को वर के घर ले जाना। वधू को जब वर के घर ले जाया जाता है, उसको विवाह माना जाता है। इसकी परिभाषाओं में अगर हम देखें तो समाजशास्त्री लूसी मेयर ने लिखा है, विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता की वैध संतान माना जाए। इस परिभाषा से यह स्पष्ट होता है कि विवाह को स्त्री व पुरुष के ऐसे संबंधों के रूप में स्वीकार किया गया है जो संतानों को जन्म देते हैं, उन्हें वैध घोषित करते हैं और इसके फलस्वरूप माता पिता एवं बच्चों को समाज में कुछ अधिकार एवं परिस्थितियाँ प्राप्त होती हैं। ये लूसी मेयर की परिभाषा है जो विवाह के बारे में हमें बताती है।
डब्ल्यू एच आर रिवर्स ने विवाह की परिभाषा लिखी है, जिन साधनों द्वारा मानव समाज यौन संबंधों का नियमन करता है, उन्हें विवाह की संज्ञा दी जा सकती है। ये दूसरी परिभाषा है जो रिवर्स ने लिखी है विवाह के बारे में। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि विवाह दो विषम लिंगियों को पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की सामाजिक, धार्मिक अथवा कानूनी स्वीकृति है। स्त्री पुरुषों एवं बच्चों को विभिन्न सामाजिक एवं आर्थिक क्रियाओं में सहगामी बनाना, संतानोत्पत्ति करना तथा उनका लालन पालन एवं समाजीकरण करना, ये विवाह के मुख्य कार्य हैं। विवाह के बाद ही माता पिता एवं बच्चों के बीच कई अधिकारों एवं दायित्वों का जन्म होता है। इस प्रकार से जो विवाह है, उस विवाह की परिभाषा और अर्थ को हम समझ सकते हैं कि विवाह क्या है और विवाह की विभिन्न जो समाजशास्त्री हैं, उन्होंने क्या-क्या परिभाषाएँ दी हैं। अब हम चर्चा करते हैं हिंदू विवाह के उद्देश्यों पर। हिंदुओं में विवाह धार्मिक एवं सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए एक आवश्यक कर्तव्य के रूप में स्वीकार किया गया है। हिंदू सामाजिक व्यवस्था में अनेक कारणों से विवाह का विशेष महत्व है। जैसे विवाह के द्वारा ही व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है, ऋणों से मुक्ति प्राप्त करता है, पुरुषार्थों का निर्वाह करता है, समाज के प्रति अपने जो विभिन्न सामाजिक दायित्व हैं उनको निभाता है। इस इन इन सारे उद्देश्यों को स्पष्ट करते हुए डॉक्टर कापड़िया ने लिखा है, हिंदू विवाह के उद्देश्य धर्म, प्रजा जिसे संतान कहा जाता है तथा रति जिसे आनंद कहा गया है, ये महत्वपूर्ण उद्देश्य उन्होंने बताए हैं हिंदू विवाह के। इन उद्देश्यों पर हम एक एक करके चर्चा करें तो सबसे पहला उद्देश्य धर्म या धार्मिक कार्यों की पूर्ति। हिंदू विवाह में धर्म एवं धार्मिक कर्तव्यों की पूर्ति को सर्वोपरि स्थान दिया गया है। धार्मिक कार्यों की पूर्ति के लिए पत्नी का होना अनिवार्य है, अन्यथा वे सभी धार्मिक कार्य पूर्ण नहीं माने जाते हैं। प्रत्येक गृहस्थ से यह अपेक्षा की जाती है कि वह प्रतिदिन ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, भूत यज्ञ, पितृयज्ञ एवं नृयज्ञ, ये जो पांच महायज्ञ हिंदू महाग्रंथों में उल्लेखित हैं, उनका पालन करे और इन यज्ञों में पति और पत्नी दोनों का होना ही अनिवार्य है। दूसरा है प्रजा अथवा पुत्र की प्राप्ति। विवाह का दूसरा उद्देश्य संतानोत्पत्ति माना गया है। पुत्र का विशेष स्थान है क्योंकि वही पिता के लिए तर्पण और पिंडदान करता है, उसे मोक्ष दिलाता है। ऋग्वेद में अनेक स्थानों पर पुत्र की आकांक्षा प्रकट की गई है।
पाणी ग्रहण करते समय या जब विवाह होता है, उस समय वर वधू को कहता है, मैं उत्तम संतान प्राप्त करने के लिए तेरा पाणी ग्रहण करता हूँ। विवाह के समय पुरोहित वर और वधू को आशीर्वाद देते हुए पुत्र उत्पन्न करने का आदेश देते हैं। ये कुछ अवधारणाएँ हैं जो हमें ये बताती हैं कि किस प्रकार से हिंदू विवाह का मुख्य उद्देश्य पुत्र प्राप्ति माना गया है। नेक्स्ट इसका उद्देश्य है रति आनंद। हिंदू विवाह का तीसरा उद्देश्य यौन संतुष्टि है। उपनिषदों में यौन सुख को सबसे बड़ा सुख कहा गया है। धर्मशास्त्रों में यौन इच्छाओं की पूर्ति को आवश्यक माना गया है, किंतु वह मनमाने ढंग से नहीं, वरन समाज द्वारा स्वीकृत तरीकों से होना चाहिए। और समाज द्वारा स्वीकृत तरीकों में विवाह ही इसका सर्वोत्तम उद्देश्य है। आगे जो विवाह का उद्देश्य है उसमें व्यक्तित्व का विकास, स्त्री और पुरुष के व्यक्तित्व के विकास के लिए विवाह आवश्यक है। विवाह के द्वारा ही व्यक्ति समाज में अनेक नवीन पद एवं भूमिकाएँ ग्रहण करता है और उनके पालन से व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास होता है। नेक्स्ट हमारा बिंदु है परिवार के प्रति दायित्वों का निर्वाह। विवाह के द्वारा व्यक्ति अपने पारिवारिक ऋण एवं दायित्वों का निर्वाह करता है। जिन माता पिता ने उसे जन्म दिया, लालन पालन कर बड़ा किया, शिक्षा प्रदान की, वह समाज में रहने योग्य प्राणी बनाया, उनकी वृद्धावस्था, बीमारी एवं संकट के समय सेवा करना व्यक्ति का कर्तव्य है और इसकी पूर्ति विवाह द्वारा ही संभव है। नेक्स्ट बिंदु है समाज के प्रति कर्तव्यों का निर्वाह। व्यक्ति पर समाज का भी ऋण होता है। मृत व्यक्तियों के रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए तथा ज्ञान, संस्कृति व सभ्यता की निरंतरता बनाए रखने के लिए यह आवश्यक है कि वह विवाह करे, नई पीढ़ी को जन्म दे और संतान और समाज की जो निरंतरता है उसको बनाए रखने में अपना योगदान दे। क्योंकि अगर समाज की निरंतरता नहीं बनेगी तो समाज का जो अस्तित्व है वह धीरे धीरे करके समाप्त होता चला जाएगा। तो ये कुछ उद्देश्य हैं जो हिंदू विवाह के या विवाह के उद्देश्य के रूप में समाज में पाए जाते हैं। आगे हम चर्चा करते हैं हिंदू विवाह की प्रकृति या इसकी विशेषताओं के बारे में। जो विभिन्न विशेषताएँ हिंदू विवाह में पाई जाती हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। या हम ये स्पष्ट करने करें कि हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है या हिंदू विवाह किस प्रकार से एक धार्मिक संस्कार है, इन सब बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। इसमें सबसे पहला बिंदु है विवाह का धार्मिक आधार। यदि हिंदू विवाह के उद्देश्यों का हम विश्लेषण करें तो हमें यह समझ में आता है कि उसमें धर्म को प्रधानता दी गई है। प्रत्येक हिंदू के लिए प्रतिदिन पाँच महायज्ञ करना आवश्यक है। इसके बारे में अभी हमने पूर्व में भी चर्चा की थी।
इस प्रकार से हिंदू विवाह का जो मुख्य उद्देश्य है वह है धार्मिक आधार। दूसरा है विवाह की अविच्छेद प्रकृति। हिंदू विवाह पति पत्नी का जन्म जन्मांतर का पवित्र एवं अटूट बंधन माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो इस जन्म में पति पत्नी है, वे अगले जन्म में फिर से पति पत्नी बनेंगे। भारतीय धर्मशास्त्रों में तलाक एवं परित्याग का कोई स्थान नहीं है। नेक्स्ट विशेषता है ऋणों से उऋण होने के लिए विवाह आवश्यक है। धर्मशास्त्रों में विवाह को स्वर्ग का द्वार माना गया है। विवाह के द्वारा ही व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है। गृहस्थ बनकर ही व्यक्ति अपने विभिन्न ऋण और पुरुषार्थों की पूर्ति कर सकता है। विवाह को मनु ने स्वर्ग की सीढ़ी बताया है। अगला बिंदु है पतिव्रत का आदर्श। एक हिंदू स्त्री से यह अपेक्षा की जाती है कि वह पतिव्रत धर्म का पालन करे, स्वप्न में भी पर पुरुष का चिंतन नहीं करे। ये पतिव्रत का आदर्श है। अगला बिंदु है स्त्री के लिए एकमात्र संस्कार। एक हिंदू पुरुष अपने जीवन काल में अनेक प्रकार के संस्कार संपन्न करता है। इन संस्कारों से उसका शुद्धिकरण एवं व्यक्तित्व का विकास होता है। किंतु स्त्री के जीवन काल में विवाह ही एकमात्र संस्कार है, जिसके द्वारा जो अन्य जो संस्कार हैं वो उसके द्वारा संपन्न नहीं किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है पत्नी के लिए संबोधक शब्द। हिंदुओं में पत्नी को संबोधित करने के लिए धर्म पत्नी एवं सह धर्मचारिणी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जिसका तात्पर्य है धार्मिक कार्यों में सहयोग करने वाली। पत्नी ही पति के धार्मिक कार्यों को पूर्णता प्रदान करती है। नेक्स्ट बिंदु है धार्मिक अनुष्ठान एवं विधि विधान। हिंदू विवाह को एक संस्कार बनाने के लिए वे सारे अनुष्ठान और विधि विधान भी हैं जो विवाह के दौरान संपन्न किए जाते हैं। इन धार्मिक कृत्यों के अभाव में विवाह को पूर्ण नहीं माना जाता है और विवाह के दौरान जो संस्कार संपन्न किए जाते हैं, उन संस्कारों में होम, पाणी ग्रहण, सप्तपदी, कन्यादान, अग्नि परिणयन आदि प्रमुख धार्मिक अनुष्ठान हैं जो विवाह के दौरान संपन्न किए जाते हैं। अगला बिंदु है ब्राह्मणों की उपस्थिति। समाज व्यवस्था में ब्राह्मणों को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। विवाह कार्य उन्हीं के द्वारा संपन्न कराए जाते हैं। किसी कार्य में ब्राह्मण की उपस्थिति उस कार्य की पवित्रता एवं गरिमा को बढ़ाने वाली होती है। नेक्स्ट बिंदु है वेद मंत्रों का उच्चारण। विवाह के समय वैदिक रीति रिवाजों का पालन और वैदिक मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। वेदों को हिंदुओं में बहुत ही पवित्र माना जाता है। उनमें जो लिखा हुआ है वह ईश्वर के मुख से निकले समान, वाक्य के समान माना जाता है। वैदिक मंत्रों का उच्चारण भी विवाह को धार्मिक संस्कार बनाते हैं। अगला बिंदु है अग्नि की साक्षी। ब्राह्मणों एवं वेदों की भांति अग्नि को भी पवित्र माना गया है। उसकी साक्षी में ही वर और वधु विवाह बंधन में बनते हैं। साथ ही वर वधु के सुखी एवं संपन्न जीवन के लिए अग्नि से कई प्रकार की प्रार्थनाएँ भी की जाती हैं।
अगला है कन्यादान। कन्यादान को धर्मशास्त्रों में श्रेष्ठ दान बताया गया है। इससे बहुत बड़ा पुण्य माना गया है। कन्यादान देना और लेना दोनों ही श्रेष्ठ कार्य हैं। ये कार्य ईश्वर, अग्नि और ब्राह्मण की साक्षी में किए जाते हैं। अतः यह एक पवित्र एवं धार्मिक कार्य है और इस दृष्टि से भी हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है। अगला बिंदु है धार्मिक आदेशों एवं निषेधों का महत्व। हिंदू विवाह में एक विवाहित जोड़े के लिए अनेक धार्मिक कार्यों को करने के आदेश दिए गए हैं। जैसे विवाहित व्यक्ति को प्रतिदिन पंच महायज्ञ करना चाहिए, दान देना चाहिए, अतिथि सत्कार करना चाहिए, ईश्वर का पूजा पाठ करना चाहिए। दूसरी ओर विवाह से संबंधित कुछ निषेध भी हैं, जैसे एक व्यक्ति को अपने गोत्र, प्रवर एवं सहपिंडियों से तथा विजातीय लोगों से विवाह नहीं करना चाहिए। ऐसा करना अधार्मिक कार्य माना जाता है। उपयुक्त जो सभी तथ्य हैं जिनका अभी हमने अध्ययन किया, ये सभी अध्ययन और तथ्य हिंदू विवाह की धार्मिक प्रकृति को स्पष्ट करते हैं। किंतु वर्तमान में हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के पारित हो जाने के बाद हिंदू विवाह की संस्कारात्मक प्रकृति समाप्त हो गई है और यह मात्र एक सामाजिक समझौता रह गया है। यद्यपि न्यायालय ने हिंदू रीति से संपन्न विवाह को एक संस्कार के रूप में स्वीकार किया है, फिर भी विवाह विच्छेद की स्वीकृति के कारण अब विवाह अटूट बंधन नहीं रह गया है। ये विवाह के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थीं, जिसमें हमने चर्चा की विवाह का अर्थ, विवाह के उद्देश्य, हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार के रूप में या हिंदू विवाह की विभिन्न प्रकृतियाँ और उसकी विशेषताएँ। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।